Never stop trying, never stop believing, never give up. Your day will come. So hello everyone, this is Badal Verma and welcome back to my educational YouTube channel ias Point. I hope you are very well. So today we are going to discuss about modern India history NCERT Class 8 Chapter 11 Part 2. So let's start student. तो जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि कल हम लोगों ने नेशनल मूवमेंट के बारे में पढ़ा था कि किस तरीके से राष्ट्रवाद का उदय हुआ। तो आज का हमारे चैप्टर इलेवेंथ का Part 2 है। तो आज हम देखेंगे कि किस तरीके से आगे और क्या-क्या बदलाव हुए और क्या-क्या एक तरीके से आंदोलन हुए। तो देखिए, तो आज का हमारे टॉपिक है स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो देखिए इसमें क्या बताने की कोशिश की गई है। तो जैसा कि देखो आप लोगों को पता ही होगा कि 1819 के दशक में हुआ क्या था, जो कांग्रेस थी उसने एक तरीके से वो राजनीतिक तौर पर अपने सवाल खड़े करने लगी थी। तो उसमें हुआ क्या था, जो बहुत सारे एक तरीके से लोग थे बंगाल, पंजाब और महाराष्ट्र में, तो उन्होंने एक तरीके से क्विक डिसीजन लेने का उन्होंने फैसला किया था, यानी कि जो उन्हें काम करना है वो करना है। तो वो कौन-कौन लोग थे, देखिए बिपिन चंद्र पाल, बाल गंगाधर तिलक और लाला लाजपत राय जैसे नेता जो थे वो बहुत ज़्यादा आमूल परिवर्तनवादी उद्देश्य और पद्धतियों के अनुक्रम काम करते थे, यानी कि जो उनको करना है वो करते थे। तो उन्होंने निवेदन की कि राजनीति के लिए नरपंथियों की आलोचना की जाए और आत्मनिर्भरता तथा रचनात्मक कामों में उनके महत्व पर जोर दिया जाए। तो उनका कहना था कि लोगों के संस्कार में मेक इरादों पर नहीं बल्कि अपनी ताकत पर भरोसा करना चाहिए। तो लोगों को स्वराज के लिए लड़ना चाहिए। और तिलक ने फिर नारा दिया था कि स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर आऊँगा। तो देखिए पहला यहाँ से हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर आऊँगा, ये नारा किसने और कब दिया था? तो बाल गंगाधर तिलक ने दिया था 1890 के दशक में। ऑलराइट, तो चलिए अब आगे देखते हैं। तो देखिए, तो 1905 में हो क्या रहा था कि वायसराय कर्नल ने बंगाल का जो था वो एक तरीके से विभाजन कर दिया था। तो उस समय बंगाल ब्रिटिश भारत का सबसे बड़ा प्रांत था। आपको पता ही होगा कि तीन मुख्य प्रेसिडेंसी के रूप में भारत जो था वो जाना जाता था, बंगाल, मद्रास और कोलकाता। ऑलराइट, तो उसमें बिहार और उड़ीसा के जो कुछ भाग थे उन्होंने एक तरीके से बंगाल का हिस्सा बना दिए। फिर अंग्रेजों का कहना था कि प्रशासकीय सुविधा को ध्यान में रखते हुए बंगाल का बंटवारा करना जरूरी था, परंतु इस प्रशासकीय सुविधा का मतलब क्या था और उसकी सुविधाएं किसके मिलने वाली थी? तो देखिए, तो जाहिर सी बात है आपको पता ही होगा एक तरीके से जो ब्रिटिशर थे वो ज़्यादा अपना फोकस अपने राजस्व और अपने एक तरीके से बिजनेस पर वो करते थे। तो उन्होंने जाहिर सी बात है कि जो बिजनेस है और अंग्रेज अफसर हैं उनके हित के लिए ही ये सब किया था। तो लेकिन सरकार ने गैर बंगाली इलाकों को अलग करने की बजाय उसके पूर्व भागों को अलग करने का असम में मिला दिया। तो पूर्वी बंगाल को अलग करने के बाद फिर हुआ क्या कि अंग्रेज़ों का जो मुख्य उद्देश्य रह गया होगा कि बंगाल राजनेताओं के प्रभाव पर अंकुश लगाया जाए और बंगाली जनता को बांट दिया जाए।
तो इनके यह उद्देश्य रहे थे। तो बंगाल का जब विभाजन हुआ तो देश भर में एक तरीके से पूरे गुस्से की लहर जो थी वो उठ गई। तो आपको पता ही होगा जब एक तरीके से गुस्से की लहर उठती है तो हमेशा ही आंदोलन होते हैं। ये तब भी था और ये वर्तमान समय में भी है। तो मध्य भारतीय में फिर हुआ क्या था कि जो आमूल परिवर्तनवादी थे उन्होंने कांग्रेस के सभी घड़ों में इसका विरोध किया। तो विशाल जनसभाओं का आयोजन किया और जुलूस निकाले। तो जन प्रतिरोध के नए नए रास्ते उस समय उन्होंने खोज लिए और एक तरीके से संघर्ष उपजा और उसे स्वदेशी आंदोलन के नाम से जाना जाता है। तो देखिए, तो पहला तो ये स्वदेशी आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन के नाम से इसको जाना जाता है और यह आंदोलन बंगाल में सबसे ताकतवर दिखाई दिया था और इसे इसके इलाकों में भारी अनुगूंज सुनाई दी थी। तो देखिए, अगर आपसे पूछा जाए कि स्वदेशी आंदोलन कब शुरू हुआ और क्यों शुरू हुआ, तो आपको पता ही होगा कि स्वदेशी आंदोलन जब बंगाल का विभाजन 1905 में किया गया था तो उसको लेकर के एक आक्रोश हुआ था जिसके ऊपर स्वदेशी आंदोलन चलाया गया था। और आपको पता ही होगा कि बंगाल का विभाजन कब हुआ था, साल 1905 में वायसराय कर्जन के द्वारा। ऑलराइट, तो उदाहरण के लिए देखते हैं। तो उदाहरण के लिए आंध्र के डेल्टा इलाकों में इसे वंदे मातरम नाम के नाम से जाना जाता था। तो वंदे मातरम आंदोलन किसे कहा जाता है, तो आपको ये भी पता चल गया होगा कि आंध्र पर, आंध्र के डेल्टा इलाकों में इसे वंदे मातरम नाम से जाना जाता था। तो देखिए अब आगे क्या हुआ, जो स्वदेशी आंदोलन था ना, तो उसमें हुआ क्या था, जो ब्रिटिश शासन था यानी कि जो ब्रिटिश रूल था उसका विरोध किया और स्वयं सहायता स्वदेशी उद्यमों, राष्ट्रीय शिक्षाओं और भारतीय भाषाओं का उपयोग को बढ़ावा दिया। एक तरीके से स्वदेशी यही था, यानी कि जो भी चीज़ें हम इस्तेमाल कर रहे हैं, या वो भाषा हो या वो एक तरीके से शिक्षा हो या आपका एक तरीके से कोई प्रोडक्ट हो, तो वो चाहते थे कि एक तरीके से सभी चीज़ें जो हैं वो स्वदेशी ही इस्तेमाल की जाएं। तो स्वराज के लिए आमूल परिवर्तनवादी ने जनता को लामबंद करने और ब्रिटिश संस्थाओं व वस्तुओं का बहिष्कार पर जोर दिया। तो कुछ लोग ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए क्रांतिकारी हिस्सा में समर्थक थे। तो देखिए हुआ क्या था, जो 20वीं शताब्दी के प्रारंभिक में हो, ये हो रहा था कि जो दूसरी महत्वपूर्ण घटनाएं थी 1906 में मुसलमान जमींदारों और नवाबों के एक समूह में ढाका में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का गठन किया। तो देखिए, तो 1906 में मुस्लिम लीग का एक तरीके से गठन हुआ था। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको जब नोट्स बनाएंगे तो उसको नोट करके लिख लेंगे। तो लीग ने बंगाल विभाजन का समर्थन किया और लीग की मांग थी कि मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचिका की व्यवस्था की जाए। तो 1909 में सरकार की यह मांग मान ली गई। अब परिषदों में कुछ सीटें मुसलमान उम्मीदवार के लिए भी आरक्षित की गई है, जिन्हों जिन्हें मुसलमान मतदाताओं द्वारा ही चुनकर भेजा जाता था। इसके लिए राजनेताओं में उसके धार्मिक समुदाय के लोगों को अपना राजनीतिक समर्थक बनाने का लालच पैदा हो गया था। तो देखिए, तो 1907 में हो क्या रहा था कि जो कांग्रेस थी वो टूट गई थी। फिर मध्यवर्गीय खड़ा बहिष्कार की राजनीति के विरुद्ध था और इन लोगों का मानना था कि इसके लिए बल प्रयोग की आवश्यकता होती है जो कि सही नहीं है। तो संगठन टूटने के बाद कांग्रेस पर मध्य मार्गी का दबदबा बन गया और जबकि तिलक के अनुयायी बाहर से कम सॉरी तो बाहर से कम करने लगे। तो दिसंबर 1915 में दोनों खेमों में एक बार एक बार फिर एकता स्थापित हुई और अगले साल कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच ऐतिहासिक लखनऊ समझौते पर दस्तखत हुए और दोनों संगठनों ने देश के प्रतिनिधित्व सरकार के गठन के मिलकर काम करने का फैसला किया। तो देखिए, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि एक तरीके से लखनऊ समझौता किससे संबंधित है। तो लखनऊ समझौता ये इससे ही संबंधित है कि मुस्लिम लीग और एक तरीके से कांग्रेस ने दस्तखत उस पर किए थे, यानी कि ये जो था वो गठन हो गया था इनका। फिर 1915 में ये हुआ था। ऑलराइट, तो देखिए, तो चित्र पाँच में क्या बताने की कोशिश की गई है। तो लाला लाजपत रॉय, तो लाजपत रॉय पंजाब के जाने माने राष्ट्रवादियों में से एक थे, जैसे कि आपको पता भी होगा। वह याचिका और निवेदकों के राजनीति का विरोध करने वाले आमूल परिवर्तनवादी के एक प्रमुख नेता थे। वह आर्य समाज के भी सक्रिय सदस्य थे। तो देखिए, तो क्रांतिकारी हिस्सा किसे कहा जाता है? जो समाज में आमूल बदलाव लाने के लिए हिंसा का उपयोग करना उपयोग करे। और परिषद उसे कहा जाता है जो प्रशासकीय सलाहकारी या प्रतिनिधित्व दायित्वों को निभाने वाली मनोनीत या निर्वाचित संस्था को हम जो है वो परिषद कहते हैं। ऑलराइट, अब देखिए, तो स्वदेशी आंदोलन के दौरान जो थे उस समय हजारों लोग जुलूस में शामिल हुए थे, जैसे कि चित्र चार में हमें दिखाया गया है। तो चलिए अब आगे देखते हैं। तो जन राष्ट्रीय का उदय, तो आपको पता ही होगा 1919 के बाद हुआ क्या था कि जो अंग्रेज थे एक तरीके से उनके खिलाफ जो था वो भारी संघर्ष भारतीयों के द्वारा चल रहा था। तो यह जन आंदोलन में तब्दील हो गया, यानी कि पूरी जनता का ये आंदोलन बन गया था। यानी कि हर एक जनता जो थी, यानी कि भारत की संपूर्ण जनता, संपूर्ण भारतीय अब आज़ादी चाहते थे। यानी कि इस आंदोलन में सबने बढ़ चढ़ कर के हिस्सा लिया, जिस जो काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से कामयाब भी साबित हुआ। तो देखिए, तो आदिवासी विद्यार्थी और महिलाएँ बड़ी संख्या में इस आंदोलन में जुड़े। तो कई बार औद्योगिक मजदूरों ने आंदोलन में योगदान दिया। तो बीस के दशक में कुछ खास व्यवसायिक समूह भी कांग्रेस में सक्रिय समर्थन देने लगे थे। तो ऐसा क्यों हुआ? देखिए, तो पहले विश्व युद्ध ने भारत की आर्थिक और राजनीतिक स्थिति बदल दी थी। तो इस युद्ध की वजह से ब्रिटिश भारत सरकार के रक्षा व्यय में भारी इजाफा हुआ और कम खर्च को निकालने के लिए सरकार के निजी आय और व्यावसायिक मुनाफे पर कर बढ़ा दिया। तो सैनिक व्यय के इजाफे तथा युद्ध आपूर्ति की वजह से जरूरी कीमतों की चीज़ों और भारी उछाल आया और आम लोगों की ज़िंदगी मुश्किल होती गई और दूसरी ओर व्यावसायिक समूह युद्ध से बेहिसाब मुनाफा कमा रहे थे। तो जैसे कि आपने, जैसे कि हमने देखा था कि अध्याय सात में, तो इस युद्ध में औद्योगिक वस्तुएं, जूट के बारे में कपड़े, पटारियाँ की मांग जो थी वो दी और अन्य देशों में भारत से आने वाले आयात में भी कमी ला दी थी। तो इस तरह युद्ध के दौरान भारतीय उद्योगों का विस्तार हुआ और भारतीय व्यावसायिक समूह विकास के लिए और आर्थिक अवसरों की मांग करने लगे। तो देखिए, इसमें सबसे पॉइंट हमें ये मिलता है कि जो विश्व युद्ध, पहला प्रथम विश्व युद्ध हुआ था, तो उसके दौरान जब विश्व युद्ध हुआ तो एक तरीके से जो भारत की आर्थिक स्थिति थी वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी, क्योंकि आपको पता ही होगा जब कभी कोई विश्व युद्ध होता है तो उसके दौरान काफ़ी ज़्यादा समस्याएं देखने को मिल सकती है। तो पहला तो इसमें होता क्या है कि एक तरीके से जो पूरी इकोनॉमिकल कंडीशन है किसी भी देश की वो पूरी की तरह बिगड़ जाती है, क्योंकि वस्तुओं की जो कीमत है वो आसमान को छू जाती है। जैसे कि आप मेटल को ही ले लीजिए, गोल्ड एंड सिल्वर, अगर कोई भी विश्व युद्ध या युद्ध की स्थिति एपिडेमिक होता है तो काफ़ी ज़्यादा बार जो अर्थव्यवस्था है वो बिगड़ जाती है। जैसे कि वर्तमान समय में आप लोग देख ही रहे होंगे, जैसे कोरोना चल रहा है तो कोरोना की वजह से पूरी अर्थव्यवस्था जो है वो पूरी चौपट होकर पड़ी है और पूरा एक तरीके से जो प्रशासन भी है, प्रशासन को भी समझ नहीं आ रहा कि प्रशासन आखिर करे तो क्या करे। तो इस तरीके की कुछ स्थितियां जो हैं वो पैदा हो जाती है। तो देखिए, तो युद्ध में अंग्रेजों को अपनी सेना में बढ़ाने के लिए विवश कर दिया। तो देखिए, तो एक तरीके से जब आंदोलन ये लगातार चल रहा था और जब लगातार जन आंदोलन ये बनता जा रहा था, तो जन आंदोलन जब अंग्रेजों को देखा कि भाई ये तो एक तरीके से पूरा जो आक्रोश है, पूरे जो एक तरीके से भारत के वासी हैं वो पूरा एक तरीके से ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट है, तो फिर उन्होंने क्या किया कि जो अपनी सेना थी उन्होंने अपनी बढ़ानी शुरू कर दी। तो एक विदेशी युद्ध की खातिर गांवों में सिपाहियों की भर्ती के लिए दबाव डाला जाने लगा। तो बहुत सारे सिपाहियों को दूसरे देशों में युद्ध के मोर्चे पर भेज दिया गया। इनमें से बहुत सारे सिपाही युद्ध के बाद समझदारी लेकर लौटे कि साम्राज्यवादी शक्तियां एशिया और अफ्रीका के लोगों को किस तरह शोषण कर रही है। तो फलस्वरूप लोग भी भारत में औपनिवेशिक शासन का विरोध करने लगे। इसके अलावा 1917 में रूस की क्रांति हुई और इस घटना के चलते किसानों और मजदूरों के संघर्षों का समाचार तथा साम्राज्यवाद विचार बड़े पैमाने पर फैलने लगे थे, तो जिससे भारतीय राष्ट्रवादी को एक नई प्रेरणा मिली मिलने लगी। तो देखिए, आज का हमारा पार्ट टू यहीं पर ख़त्म होता है। कल हम लोग पार्ट थ्री के बारे में चर्चाएं करेंगे। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमें पॉइंट ये देखने को मिलता है कि जो रूस की क्रांति थी वो 1917 में हुई थी और क्यों हुई थी। ऑलराइट।
तो इसी के साथ आज का ये हमारा चैप्टर जो है वो हम अपना जो पूरा लेक्चर है वो यहीं पर अपना क्लोज़ करते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आपके लिए अगर इन्फॉर्मेटिव है तो आप इस वीडियो को like and share and comment करें। और अगर आप आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Alright and have a good day. जय हिंद।